झारखंड में एक ऐसा गांव है जहां पर किसी आदमी का शादी नहीं होता है, सब कुंवारा रह जाता है। अनीता जी, आपके यहाँ पे शादी हुई है कि आप यहाँ की बेटी हैं? बेटी हैं। तो ये बताइए, जब आपकी इस गांव में शादी लग रही थी तो आपके पिताजी क्या यहाँ पर देखने आए थे? आपको पता चला होगा कि इस गांव में जो है किसी की शादी नहीं होती है, फिर आपकी इस दुनिया में शादी का लड्डू हर इंसान खाना चाहता है, जो खाता है वो भी पछताता है, जो नहीं खाता है वो भी पछताता है। महिला हो चाहे पुरुष हो, अगर उसकी उम्र अगर हो जाती है 20 साल, 22 साल, 24 साल, तो हर कोई चाहता है कि उसकी शादी हो जाए। लेकिन झारखंड के दुमका जिले के जामा प्रखंड का एक गांव है लकरजोड़िया, यहाँ पर किसी पुरुष की शादी नहीं होती है। यहाँ पर जो है लड़की के जो पिता है इस गांव में अपनी बेटी को नहीं ब्याहना चाहते हैं। आपको सुन के झटका लगा होगा कि आखिर झारखंड का एक ऐसा गांव है जहां पर किसी भी पुरुष की शादी नहीं होती है। तो आपको लगेगा कि ये मजाक कर रहा है, लेकिन ऐसा है कि किसी भी पुरुष की शादी नहीं होती है। लेकिन इसमें एक ट्विस्ट है कि ये बात पुरानी हो गई, एक साल पहले की है। एक साल पहले तक जो है इस गांव में किसी भी पुरुष की शादी नहीं होती थी। कोई भी लड़की का पिता अपने बेटी को जो है यहाँ पर नहीं ब्याहना चाहता था, लेकिन अब बदल गया है। तो आपके मन में ख्याल आता होगा कि ऐसा क्यों होता था कि यहाँ के लोगों की शादी नहीं होती थी। तो ऐसा इसलिए होता था क्योंकि यहाँ पर मूलभूत चीजों की कमी थी। आने के लिए गांव में सड़क नहीं था, बिजली के लिए खंभा गड़ा गया था तो उस पर तार नहीं था, मतलब बेसिक सुविधाएं नहीं थी। इस कारण से कोई भी बाप अपनी बेटी को इस गांव में नहीं ब्याहना चाहता था। इसी कारण यहाँ के जो मर्द थे, युवा थे, सभी लोग जो है कुंवारे रहते थे। लेकिन अब बताया जा रहा है कि अब लगभग सभी की शादी हो रही है, गांव में कुछ जगह पर रोड भी बन गया है। तो यही हम जानने के लिए यहाँ पर आए हैं कि जिस गांव में किसी की शादी नहीं होती थी, अब आखिर कैसे ब्याह होने लगा। दादा जोहार।
हम्म।
दादा ये बताइए कि आज से एक एक साल पहले खबर चला था कि जामा प्रखंड का लकरजोड़िया गांव है जहां पर किसी भी आदमी का शादी नहीं होता है, तो इस बात में सच्चाई था?
हाँ। हाँ, सच्चाई था।
कोई का नहीं ब्याह होता था?
हाँ।
काहे नहीं होता था?
ये गरीबी कारण से।
अच्छा, गरीबी के कारण से, बदहाली के कारण से।
हम्म।
तो गांव में का तो आने के लिए सड़क भी नहीं हुआ था, नहीं था।
नहीं था।
अब शादी होने लगा है।
हाँ, अभी शादी होने
आ? अच्छा, एक साल बाद इस गांव में कितने आदमी का शादी हुआ है, कितने मर्द का शादी हुआ है आपके हिसाब से?
तीन साल।
हाँ, इन साल
तीन साल, तीन चार।
तीन चार शादी हुआ है।
हाँ।
अभी तीन चार शादी हुआ है। मतलब गरीबी, बदहाली, भूखमरी के कारण गांव में कोई भी बाप जो है अपनी बेटी का रिश्ता इस गांव में नहीं करना चाहता था। कुछ महिलाएं हैं, इनसे जरा जानने का प्रयास करते हैं। आपका नाम क्या है?
जयंती मुर्मू।
जयंती। आप यहीं की रहने वाली है कि आप आपकी शादी यहाँ पर हुई है?
यही शादी हुआ है मेरा।
कहाँ आपका घर है?
आगोया।
अगोया। आपकी शादी कब हुई है?
हो गया दस बारह साल।
दस बारह साल। तो ये खबर चला था कि इस गांव में किसी भी आदमी की शादी नहीं हो रही है, होती थी पहले, एक साल पहले या दो साल पहले, तो अब शादी होने लगी है ना?
हाँ।
तो आप दस साल से यहाँ पे रह रही हैं, तो सही में शादी नहीं होती थी गांव में?
नहीं होते थे।
अच्छा, क्यों नहीं, मतलब ये गरीबी के कारण?
गरीबी के कारण, रोड के कारण।
अच्छा, गरीबी और रोड के कारण।
हाँ।
आपका क्या नाम है?
मालती सर।
आपकी भी शादी इस गांव में हुई है?
हाँ।
हाँ, तो आपकी कब शादी हुई है?
अगले साल।
अगले साल हुआ है। तो ये बताइए, जब आपकी इस गांव में शादी लग रही थी तो आपके पिताजी क्या यहाँ पर देखने आए थे? आपको पता चला होगा कि इस गांव में जो है किसी की शादी नहीं होती है, फिर आपकी शादी इसी गांव में हो रही थी, तो उस समय कुछ समझ में आया था आपको?
नहीं।
पता नहीं था कि इस गांव में किसी भी आदमी की शादी नहीं होती है, है?
नहीं।
कि शादी हो गई जब यहाँ पर आई बहू बन के, पुतोह बन के, तो पता चला था?
नहीं।
पता नहीं चला था। आपका नाम क्या है? अनीता जी, आपकी यहाँ पे शादी हुई है कि आप यहाँ की बेटी हैं?
बेटी।
बेटी हैं। तो आप बताइए कि यहाँ के जो आपके भाई होंगे, आपके रिश्तेदार होंगे, उनकी शादी सच में नहीं हो रही थी पहले?
वाह।
हैं?
वाह।
क्या बोल रहे? नहीं, मतलब नहीं हुई थी, इनका कहना है। काकी बताएंगी, जोहार काकी। अच्छा काकी, ये बताइए कि का तो गांव में किसी का शादी नहीं होता था आज से दो साल पहले, एक साल पहले, सही बात है?
ᱦᱮᱸ
हैं?
ᱦᱮᱸ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱝ ᱚᱱᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱦᱮᱸ।
बोल रहा है कि नहीं पहले नहीं हो रहा था।
अच्छा, पहले नहीं हो रहा था। अच्छा, इनका कहना है कि पहले नहीं हो रहा था लेकिन अब होने लगा है, है ना? तो इधर आदमियों से बात करेंगे। हिंदी जानते हैं ना दादा? अच्छा, ये बताइए कि जैसे हम लोग खबर देखे और खबर सुने तो हम लोग हिल गए कि अरे भाई, झारखंड में एक ऐसा गांव है जहां पर किसी आदमी का शादी नहीं होता है, सब कुंवारा रह जाता है, तो ऐसा काहे होता था?
नहीं, कुंवारा तो नहीं रहता था, शादी हुआ है, लेकिन मनपसंद शादी उतना ऐसा नहीं हुआ।
हाँ। अच्छा। अच्छा, मतलब मन पसंद शादी नहीं हो पाता था कोई भी, मतलब हाँ।
हाँ, जैसे माना किसी का रिश्ता बन गया, वो मैंने क्षेत्र देख करके उसको
अच्छा, किसी का रिश्ता बन गया, अगर क्षेत्र देखा तो रिश्ता तोड़ देता था, क्योंकि यहाँ पर विकास नहीं पहुंचा है, रोड नहीं था, सड़क नहीं था, बिजली विजली कुछ नहीं था, इस कारण से, है ना?
हाँ हाँ
और गरीबी बहुत ज्यादा था।
हाँ हाँ हाँ।
आपकी शादी कब हुई है?
मेरा 2011 में हुआ है।
आपका मतलब काफी पहले हो चुका है। आज के युवाओं की शादी नहीं हो रही थी, है ना?
हाँ हाँ।
तो अच्छा, ये बताइए कि ऐसे कितने लोग होंगे जिनकी शादी नहीं हो रही थी?
उतना तो नहीं है, कम है।
मतलब सौ में पचास लोग?
नहीं नहीं, उतना फिफ्टी नहीं है,
पच्चीस लोग?
पाँच परसेंट।
पांच प्रतिशत, मतलब मान के चलिए कुछ लोग जो है यहाँ पे उनकी शादी नहीं होती थी।
हाँ हाँ। हाँ हाँ।
अच्छा, अब सबकी शादी होने लगी है ना? अब मनपसंद रिश्ता हो रहा है ना?
हाँ, होने लगा। हाँ, हो रहा है अभी।
<laughs> अच्छा, क्या नाम है आपका?
श्रीनिवास बेसरा।
सुनिवास बेसरा।
जी।
बेसरा साहब, ये बताइए कि जैसा कि खबरों में देखे थे और सुने थे कि इस गांव में किसी की शादी नहीं होती थी, तो इसमें सच्चाई है?
ये सही बात हाँ।
सही बात है। तो अच्छा, शादी सिर्फ इसलिए नहीं हो रही थी कि यहाँ पर मूलभूत चीज नहीं था, रोड नहीं था, गांव में आने के लिए कोई मुख्य सड़क नहीं था, इस कारण से सिर्फ।
हाँ इस कारण इस कारण से।
तो मान के चलिए आपके नजर में कोई ऐसा केस बताइए या कोई ऐसा घटना जहां पर किसी की आपके गांव में लड़के की शादी हुई और उसका शादी कट गया और सिर्फ गांव में विकास नहीं हुआ इस वजह से।
हाँ उसी के वजह से मतलब यहाँ पे रोड अच्छा नहीं था बिजली लाइन कुछ एकदम प्रॉब्लम था।
हम्म।
उसी के चलते से मतलब यहाँ शादी नहीं लग रहा था।
अच्छा नहीं लग रहा था, अब लगता है ना?
हाँ हाँ अब अब लगता है।
दहेजो देता है सब अब, है?
हाँ हाँ सब देता
नहीं दहेज वहेज तो नहीं है हम लोग का समाज में।
दहेज नहीं चलता है ना आपके समाज में, दहेज नहीं लेना चाहिए।
नहीं।
हाँ हाँ फिर भी अभी शादी तो होने लगा है अभी चल रहा है।
हम्म। लेकिन बीच में बहुत सारे परेशान होंगे युवा यहाँ के।
हाँ परेशान तो हुआ था उस
यहाँ विधायक कौन है?
जाए हाँ सीता सोरेन है।
सीता सोरेन है ना? तो सीता सोरेन आती है, आती है।
कभी भी आए हाँ आते हैं।
चलिए अच्छा लगा विधायक मैडम यहाँ पर आती है। ये जब से न्यूज चला था कि यहाँ युवाओं की शादी नहीं होती है, कोई बाप जो अपनी बेटी इस गांव में नहीं ब्याहना चाहता है, तो उस समय वो जब खबर सुनी थी तो आई थी।
तो खबर सुनने के लिए तो नहीं आया।
मतलब खबर सुनने के बाद कि नहीं भाई हमारे क्षेत्र का एक गांव है जहां पर किसी का ब्याह नहीं हुआ है, सबसे बड़ा तो समस्या है क्या देखा? नहीं। तो जैसे हम आपको बता दें कि अब की लोगों की शादी होने लगी है और अच्छा खासा पसंद से रिश्ता होने लगा है, लेकिन आज से एक साल डेढ़ साल पहले यहाँ के युवाओं की शादी नहीं होती थी, कोई भी अपनी बेटी में नहीं ब्याह चाहता था। इस कारण यहाँ पर हाली का आलम यह था कि सड़क नहीं था, बिजली नहीं था और तरह की जो चीजें होते पानी नहीं था। इस कारण से कि अगर आप कोई भी बाप अपनी बेटी को ब्याह देता तो जीवन भर परेशान रहता कि मेरी बेटी एक अच्छे सड़क पर नहीं चल सकती है, मेरी बेटी पानी नहीं सकती है, मेरी बेटी जो है साफ सुथरा पानी नहीं पी सकती है। उसके बाद शादी तो हो जाएगी, बच्चे होंगे तो कुपोषण के शिकार होंगे, एनीमिया के शिकार होंगे, मलेरिया के शिकार होंगे, तमाम बीमारी के शिकार होंगे, मानसिक विकास होगा, उनका शारीरिक विकास होगा। इसलिए आदिवासियों का विकास करना है तो सबसे पहले इनको बेहतर शिक्षा देनी पड़ेगी। अगर इनके बच्चे स्कूल नहीं जाते हैं तो चलवाइए, कुछ नाट्य कार्यक्रम चलवाइए जिसके तहत इनके बच्चे खुशी खुशी से स्कूल है और पढ़े, उसके बाद ये भी आगे बढ़े। जय वंदे मातरम, जोहार झारखंड।